नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त फूडिया मित कनपुरिया और आज हम लोग आए हैं संजयवन के पास जहां पर लोग आते हैं मौर्निंग वॉक के लिए तो हम लोग यहां पर आए हैं किद्वाइनगर के एरिया में और यहां पर एक बहुत बढ़ी आसे मेरे को में नजर आ रहा हैं कौन सा सैन्विश पॉइंट है इनका नाम हैलिक प्ण। है यहां बरुआ आपको मिलती है सैन्विश की वेराइपी तो यह दुस्तों मिलते हैं चलते हो नच से बात करते हैं अपने लिए कुछ नए कुछ Jeanne कुछ लगवाते हैं उसका टेस्ट लेके को कि दूस्तों लोग ऐसेंग पोईन नाम ए yön जङ नहीं को दिखा रहें हैं मेकिंग यहां के सान्वें की यहां काई थारी वराइटी के सैन्वें रिल्ट मिलते हैं और Both क्या नाम है अपका पहले बताएगा गोपाल भी यह जो सैंविच पॉइंट है यह आपकी शॉप की लोकेशन दोड़ा सा बताएगा उपको निया संजेवन के बाहर सोटे वाले बाबा से जब आगे चलेंगे तो दाइने हाथ में आपको पड़ेगी दाइने हाथ में आपको क्या थी वाराइटी मिलती है क्या कौन कॉला नाम बताएगा वेज़ेटेबल होगा चीज कौन होगा तंदूरी चीज कौन होगा पनीर होगा बस्तों देखे रहे हैं काफे बाद बी करता जाता है है और बनाते भी जा रहें तो अभी कौन सान्विच बना रहगा गया यह विजए कौन सेंविच बन वहा है है। छीक है, यहाँ पर मेकिंग हो रही है, सैंविच्ट की मेकिंग होती है। क्या के डालते जारे हैं थाथ बताते हैं। कबसे पहले आलू लिया हुआ है कि इसका डाल दारा है। वाज हुआ है, जबाज हुआ है। पीटोट चला गए और ये पीरा गए और ये मसाले में बड़ा से नमक डाल दिया और ये कमाट गए ये ये वेजवाला इसे है ना पनीर भी जा रहा है तो भाईया आपके सैंविचेश की प्राइजिंग क्या क्या होती है कि वहारे मत्यूच वेज़ते वेज़ते वेज़ती है तंदूर में प्रुपाइगा है तंदूरी चीज़ते वारे 6500 ही पनीर पशास का शुक है तो भाई ये जो दुकान है आपके शॉप है ये कितना पुरानी हो गई है एपे संजैबन पे मुझा संजैबन में आठ गार न और हर एक वराइटी का, चाइनीज टाइप का, टाइलियन टाइप का, यासा की स्विट टॉनिस में पड़ा हुआ है, ये वैज सैन्विच है तो ये आपको थोड़ा आइडिया बताएगे, ये आइडिया आपको आया कहा से कि अ किस सैन्विच लगाया जाएता कोश्व आपके मन में कैसे आया। बस लोगों की दिमांड थी। लोगों की दीमांड थीकिया यहापे सैन्विच भी मिला चीए है, अपने यह पर सैन्विच शुरू किया है ये कहकर डाल दिया मियने ज़ाल दिया और यह एज आद आजं सा वर जरता नी आपका बन भारी बशनी लगें जलारी ज़ी ज़ीज़ मारे ज़ीज़ चीज़ जो सब्सक्राइब जोदेगें काफी ऑची सी कॉंटिटी में हैं ज़ीज़ का यूजा हाँ और सबसे बढ़िया इनका काउंटर जो है वो मुझको अच्छा लगा जैसे इस काउंटर में बहुत सारी चीज़े रखी हुई है ठीक है कि यह वैजिस वाले पर भी जा रहा है यह काउंटर पर थोड़ा से दिखाई यह काउंटर पर आपके क्या-क्या रखा हुआ है जैसे और अब यह क्या लगान जा रहे है यह आपके हमें चट्नी हो गई यह इसके ऊपर से फिरा वी देख इसके ऊपर से जा रहा है केचप जा रहा है और यह वैज मेने जाब Wow अब कि यह एक हुआ हम लोगに अनि ने बनवा लिया है सैंड़िश पॉइंट के बहुत है बहुत सथे सेंविझ बनवाया कि सुबात के टाइम पे ब्रेक्फास इसके टाइम पर बनवाया है सेंविच यहां पर हमने आके कौन सा यह देख रहे हैं चीज स्वीट कॉन सेंविच है इसकी भाई आपको मेंकिंग दिखाएती है इसमें पड़ी है बहुत सारी वेजिस पड़ी है सेंविच है कि देखें वाई यह उसको खाते है तस्वाद हुआ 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 है तो गुड़ है लेख रहे हैं इसमें आई हैं बहुत सारी वेजटेबल साइए और यह स्वीट कॉन वाला है चीजी सा सेंविच बना है और पड़ी है बहुत सारी ब्यूनिद है टोमेट्टो केचप है जिससे इसका कफिय अचा सा फ्लिवर आ र सेंविच है यह हें तंदूरी सॉस का सेंविच है तंदूरी है इसमें बाहत सारी वेजित हैं इसमें स्पेशल नंकी तंदूरी सोस भी पड़ गए इसको खते हैं प्रतोन कर दोस्तों मैं कहना चाहूंगा अगर आप कानपूर के रहने वाले हैं या बहिया कभी भी बावश में कानपूर आने वाले हैं क्या करिये जब यह कानपूर में आये मौनिंग के टाइंपर संजेवन के पास तो यहां पर एक पॉइंट है कौन सा सैंविच पॉइंट है जहां पर मिलते हैं अपको सेंविच की बहुत सारी वरायटी आपको मिलती है तो दोस्तों यहां जरूर आई इस फेंच फेंच एंजॉइ करिए यह अफ